नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Power Breakfast में। आपके साथ मैं हूँ नेहा नंदा। ये देख लेते हैं कि सोमवार की सुबह अंतर्राष्ट्रीय बाजारों से किस प्रकार के संकेत हमारे मार्केट्स के लिए है। तो GIFT Nifty <clears throat> ढीली ढाली चाल है, लेकिन बहुत ज्यादा गिरा नहीं है, बिल्कुल फ्लैट सा परफॉर्मेंस यहाँ दिख रहा है। इक्कीस आठ सौ के नीचे है। डाउ फ्यूचर्स 80 अंक <clears throat> गिरावट के साथ ट्रेड करता हुआ दिखाई दे रहा है। नैस्डैक फ्यूचर्स पर आइए तो स्ट्रेंथ यहाँ दिख रही है, 33 अंक ऊपर है इस समय। आज जापानीज मार्केट तो बंद है, तो निके में कोई कारोबार नहीं हो रहा है, लेकिन बाकी जितने मार्केट्स यहाँ पर एशिया के खुले हैं वो कुछ स्ट्रेंथ लेकर परफॉर्म कर रहे हैं। आधे से पौन परसेंट की मजबूती यहाँ पर नजर आ रही है। वहीं अगर कमोडिटी मार्केट की बात करें तो जो पिछला हफ्ता रहा है, जो कि नए साल का पहला हफ्ता रहा, कच्चे तेल के लिए, पूरे एनर्जी कॉम्प्लेक्स के लिए तो बेहतरीन साबित हुआ है, लेकिन अगर सोने चांदी की बात करें या मेटल्स की बात करें तो यहाँ प्रेशर देखने को मिला और आज भी कुछ सुस्ती ही है। तो क्या कुछ हुआ है ग्लोबल बाजारों में बीते हफ्ते और कौन से महत्वपूर्ण ट्रिगर्स हैं जिन पर इस हफ्ते आपको रखनी है नजर, पूरी डिटेल लेकर मेरे सहयोगी दीपांशु इस वक्त मेरे साथ जुड़ चुके हैं। दीप, मॉर्निंग। काफी एक्शन पैक्ड पहला हफ्ता रहा है, लेकिन साल का पहला हफ्ता निकला है, कैसा रहा है और अब कहाँ नजर रखनी है?
थोड़ा कंसोलिडेशन वाला हफ्ता रहा है, थोड़ा आप करेक्शन वाला हफ्ता रहा है कह सकती हैं, क्योंकि कुछ ज़्यादा ही एक्सपेक्टेशन हो गई थी बाजार में, ज़्यादा यूफोरिया हो गया था, वो अब थोड़ा एडजस्ट हो रहा है। दूसरा, इससे पहले हमने देखा था नौ हफ्तों से लगातार तेज़ी बनी हुई थी, तो उसके बाद थोड़ा रैशनलाइजेशन आ रहा है बाजार में, तो थोड़ी आ, आप कह सकते हैं हल्का सा करेक्शन आ रहा है, थोड़ी एक्सपेक्टेशंस को रैशनलाइज किया जा रहा है और बड़ी तेज़ी के बाद बाजार हल्का सा आपको कंसोलिडेशन मूड में भी दिख रहे हैं। बट ऐसा कुछ खराब एक्शन नहीं हुआ है। इनफैक्ट अगर आप देखें शुक्रवार को तो अमेरिकी बाजारों में हल्की बढ़त ही रही, थोड़ा उतार चढ़ाव वाला सेशन था, 300 अंक की रेंज में डाउ ने ट्रेड करा, ऊपर से 150 अंक नीचे बंद हुआ, नीचे से 150 अंक ऊपर बंद हुआ, तो ऑलमोस्ट एक तरह से रह सकते हैं कि बीचों बीच उस रेंज के आपको डाउ हल्की बढ़त के साथ बंद होते हुए दिखा। नैस्डैक जहां पर पिछले पांच दिनों से गिरावट का ट्रेंड था उसने वो तो ब्रेक किया, हालांकि ऑलमोस्ट फ्लैट ही आपके लिए नैस्डैक भी बंद होते हुए दिखा। तो कुछ ज्यादा बड़ा एक्शन हुआ नहीं अमेरिकी बाजारों में, बट एक तरह से अच्छा ही है क्योंकि इससे पहले तीन चार दिन काफी ज्यादा उतार चढ़ाव आपको होते हुए दिख रहा था, स्पेशली आईटी में जो करेक्शन का ट्रेंड आपको दिख रहा था। 10 साल की बॉन्ड यील्ड इनकी 4% के ऊपर कायम है। पिछले हफ्ते हमने देखा तीन चार सेशन में 4% का स्तर छुआ, उसके आसपास ही आपको होती हुई दिखी। अब 4% के ऊपर 10 साल की बॉन्ड यील्ड कायम होती हुई दिख रही है। और जो रेट कट एक्सपेक्टेशंस हैं वो भी थोड़े रैशनलाइज हो रहे हैं क्योंकि रीसेंट डेटा दिखा रहा है कि कुछ ज़्यादा ही ऑप्टिमिज्म आ गया था मार्च से रेट कट का। दिसंबर महीने का जॉब्स डेटा आया, काफ़ी इंपॉर्टेंट डेटा रहता है फेड को अपनी पॉलिसी बनाने के लिए। अनुमान से काफ़ी ज़्यादा बेहतर आते हुए दिखाया। अनुमान था कि दिसंबर के महीने में करीब पौने दो लाख जॉब्स जोड़ी जाएंगी, उसके सामने दो लाख सोलह हजार नई जॉब्स जोड़ी गई हैं, तो अनुमान से तो काफ़ी बेहतर ये आपके लिए आंकड़ा आते हुए दिखाए। बेरोजगारी भी कम होकर 3.7 परसेंट पर आ गई है, अनुमान 3.8 परसेंट का था, तो अनुमान से काफ़ी मजबूत जॉब्स डेटा आते हुए दिखा, जो दिखा रहा है कि अंडरलाइंग स्ट्रेंथ है और शायद इसकी वजह से जो रेट कट है फेड का, पहला वाला मार्च में सब एस्टिमेट लगा रहे थे, उसको शायद थोड़ा पुश बैक करना पड़ेगा। अभी भी आप कह सकते हैं कि 60 परसेंट जानकार मार्च में रेट कट का अनुमान लगा रहे हैं, बट एक हफ्ते पहले इसी समय ये आंकड़ा 90 परसेंट का था। तो पिछले एक हफ्ते में जो एक्शन हुआ है उसके बाद जो रेट कट का अनुमान है वो 90 परसेंट से घटकर 60 परसेंट आपके लिए हो गया है। रीसेंट डेटा तो यही इंडिकेट कर रहा है। तो ये काफी इंपॉर्टेंट चीज आई है जहां तक अमेरिकी बाजारों का सवाल है। अब अगर आप बात करें जो अमेरिका में एक्शन हुआ पिछले हफ्ते इन सब चीजों की वजह से, तो 9 हफ्तों की जो तेजी का ट्रेंड था, वीकली तेजी का ट्रेंड था, वो अब आपको ब्रेक होते हुए दिख रहा है। डाउ डेढ़ परसेंट गिरा, एस एंड पी 500 में मामूली गिरावट थी, बट नैस्डैक में ज्यादा आपने कमजोरी देखी, सवा तीन परसेंट गिरा है। ऑफकोर्स नैस्डैक सबसे ज्यादा भी भागा था, पिछले साल चवालीस परसेंट की रैली आई थी, तो उसके बाद थोड़ा आईटी में करेक्शन है, स्पेशली एप्पल, जहां पर पिछले हफ्ते हमने कुछ डाउनग्रेड्स भी आते हुए देखे थे स्लो आईफोन सेल्स की वजह से। तो थोड़ा कंसोलिडेशन वाला हफ्ता रहा, थोड़ा करेक्शन रहा, और जो रेट कट्स का इतना ज्यादा ओवर ऑप्टिमिज्म था वो भी अब थोड़ा रैशनलाइज आपको होते हुए दिख रहा है। यूरोप की बात करें तो यहाँ पर भी आपको सुस्त कारोबार दिखा है। कमोडिटी और करेंसी मार्केट में काफी एक्शन है। डॉलर इंडेक्स आपका 102 के ऊपर कायम है। आ, चार हफ्तों में पहली बार यहाँ पर वीकली बढ़त आपको पिछले हफ्ते आती हुई दिखी है। डॉलर में आपने रिबाउंड देखा है। कच्चे तेल में दोनों तरफ का एक्शन आपको आते हुए दिखा है। जो गोल्ड है और सिल्वर है वहां पर हमने देखा है कि नए साल का पहला हफ्ता सुस्त रहा। मिडिल ईस्ट का तनाव है जिसकी वजह से हमने देखा है कि कच्चे तेल में थोड़ा रिबाउंड आया था, बट आज सुबह अगर आप देखेंगे तो वापस उतना बड़ा एक्शन आपको आते हुए नहीं दिख रहा है। रेड सी में कुछ और शिपिंग कंपनीज ने अपने शिपमेंट्स को रीराउट करा है क्योंकि अभी भी जो तनाव था वो बना हुआ है। नेचुरल गैस में बड़ा हफ्ता एक्शन था, पंद्रह परसेंट की साप्ताहिक बढ़त थी, छह हफ्ते की ऊंचाई पर है। सोने में हमने चार हफ्तों बाद पहली साप्ताहिक गिरावट देखी है। कॉपर तीन हफ्ते के निचले स्तर पर है। जिंक और एल्यूमिनियम में पिछले हफ्ते तीन से चार परसेंट की गिरावट रही। तो थोड़ा कमोडिटी बाजार का भी एक्शन इंटरेस्टिंग था। ये हफ्ता काफी इंपॉर्टेंट रहेगा क्योंकि यूएस का कुछ इंपॉर्टेंट डेटा आने वाला है। उनकी सीपीआई और पीपीआई दोनों डेटा आपको आने देखे। एक तरह से रिटेल महंगाई और होलसेल महंगाई का डेटा आएगा। नतीजों की सीजन हमारे लिए भी शुरू हो रहा है। यूएस में भी दिग्गज बैंक्स के नतीजे आएंगे। सबसे पहले JP Morgan, Bank of America और सिटी ग्रुप जैसे कंपनीज के नतीजे आएंगे और फेड के कई सदस्य पब्लिक भाषण भी देंगे, तो उसका भी इंपैक्ट आपको आते हुए दिख सकता है। तो देखते हैं अब जो रेट कट की इतनी ओवर ऑप्टिमिज्म था वो क्या और रैशनलाइज होता है और क्या कुछ कहना है फेड सदस्यों का, कैसा और डेटा निकल कर आता है, वो इंपॉर्टेंट रहेगा।
ऑफ कोर्स, तो कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण इवेंट्स और डेटा पॉइंट्स है जिस पर इस हफ्ते हमारी नजर रहने वाली है। धन्यवाद दीप पूरी डिटेल के लिए। तो जैसे मौजूदा ग्लोबल संकेत हफ्ते की शुरुआत में बन रहे हैं, इन सबके बीच आज हमारे मार्केट में आपको क्या ट्रेडिंग रणनीति अपनानी है, इन सब पर बात करने के लिए Zee Business के मैनेजिंग एडिटर आनंद सिंह भी हमारे साथ जुड़ चुके हैं।
सर मॉर्निंग, जिस तरह के क्यूज मिलते हुए दिखाई दे रहे हैं आज के लिए नहीं पूरे हफ्ते के लिए, क्या करना है सर? निफ्टी बैंक निफ्टी क्या रणनीति अपनाएँ?
गुड मॉर्निंग नेहा। देखिए संकेत ना कोई बहुत बड़ी तेजी के ना बड़ी मंदी के, पिछला पूरा हफ्ता भी हमने इसी तरह से कंसोलिडेशन में निकाला है, थोड़ा सा टाइम वाइज कंसोलिडेशन। जैसे आपको लगता है कि बाजार कमजोर हो नीचे से आपको खरीदारी आए और जैसे बड़ा ब्रेकआउट लेने की तैयारी में थोड़ी बहुत बुकिंग है और मुझे लगता है इस हफ्ते भी लगभग लगभग यही ट्रेंड रहा। जब तक आपका इक्कीस पाँच सौ निफ्टी बना हो तब तक कोई खास समस्या नहीं है और जब तक इक्कीस हजार आठ सौ के ऊपर बंद हो तब तक एक बड़ा ब्रेकआउट मिलने की संभावना कम है। अब जहाँ तक ट्रेडिंग सेशन का सवाल है, इक्कीस हजार पाँच सौ पचास, इक्कीस हजार छह सौ पच्चीस ये आपके लिए मजबूत सपोर्ट का काम करेगा। इस रेंज में सपोर्ट के लिए आप फोकस करिए। इवन इक्कीस छह सौ पचास से भी आप खरीदारी की शुरुआत कर सकते हैं और इस रेंज में निफ्टी मिले तो डेफिनेटली खरीदने का मौका बनेगा। ऊपरी स्तरों पर इक्कीस हजार सात सौ पचहत्तर, इक्कीस हजार आठ सौ पच्चीस, इक्कीस सात सौ पचास से इक्कीस आठ सौ पच्चीस भी लेकर चल सकते हैं। ये ब्रॉडली रेंज है जहां पर आपको प्रॉफिट आती हुई नजर आएगी। एक बार इक्कीस पचास के ऊपर दिन के दौरान नया हाई बनाने की कोशिश जो निफ्टी करेगा उसकी थोड़ी शॉर्टिंग और फ्रेश खरीदारी हो सकती है। बैंक निफ्टी का जहां तक सवाल है, अड़तालीस हजार के ऊपर लगातार दूसरे दिन बंद हुआ है बाजार और फ्राइडे को भी वीकली क्लोजिंग भी आपके अड़तालीस हजार के ऊपर ही हुई, तो कोई ऐसा खास कमजोरी का संकेत तो है नहीं। निचले स्तरों पर अड़तालीस, सैंतालीस हजार आठ सौ पचास, अड़तालीस हजार आपके लिए अच्छे सपोर्ट का काम करेगा। ऊपरी स्तरों पर अड़तालीस हजार तीन सौ पचास से अड़तालीस हजार पाँच सौ की रेंज है जहां पर हल्की फुल्की प्रॉफिट बुकिंग आती दिखेगी। तो शुरुआत के जो संकेत आपको GIFT Nifty से आ रहे हैं, उसके बाद रेंज के किस आने दीजिए बाजार को। पहले सपोर्ट लेवल पर आए तो वहां प्रॉफिट बुकिंग कीजिए, पहले ऊपरी स्तरों पर आए तो थोड़ी प्रॉफिट, सपोर्ट लेवल पर आए तो खरीदारी कीजिए, पहले ऊपरी लेवल पर आ जाए तो थोड़ी प्रॉफिट बुकिंग करके वापस निचले स्तरों का इंतजार करें। तो ट्रेडिंग रेंज से जब तक बाहर निकलने का संकेत ना आए, दोनों तरफ के ट्रेड के मौके बने आप यूज कीजिए। और रहा सवाल मिड कैप स्मॉल कैप शेयरों का, कैश मार्केट के स्टॉक्स का, तो मुझे लगता है चुनिंदा खरीदारी वहां पर आज भी बनी रहेगी, वहां कहीं कोई समस्या नहीं है। जी
धन्यवाद सर हमारे दर्शकों को दिशा देने के लिए। मैं दर्शकों की सहूलियत के लिए थोड़ा रिपीट कर देती हूँ। निफ्टी के लिए इक्कीस पाँच सौ पचास छह सौ पच्चीस की सपोर्ट है, इक्कीस सात सौ पचहत्तर से आठ सौ पच्चीस की अपर बैंड बनती हुई दिख रही है। बैंक निफ्टी सैंतालीस आठ सौ पचास से अड़तालीस हजार ये आपके लिए सपोर्ट का काम करेगी और इसमें भी अपर बैंड अड़तालीस पांच सौ तक जाती दिख रही है। और सर ने कैटेगोरिकली कहा है कि सपोर्ट लेवल पे मिले तो बाय करे, ऊपरी लेवल पर आप प्रॉफिट बुकिंग करें जब तक ये ऊपरी लेवल को तोड़कर ऊपर जाने के ढंग के लक्षण ना दे। और स्मॉल कैप मिड कैप में तो ऑफकोर्स आपको फोकस करना ही है। तो ये सर की महत्वपूर्ण पॉइंट्स आज के लिए निकल कर आए। आइए खबरों के दम पर कहां एक्शन देखने को मिल सकता है, क्यू थ्री बिजनेस अपडेट्स कंपनियों के किस प्रकार के, ये भी समझ लेते हैं। अरमान के पास है पूरी डिटेल्स। अरमान मॉर्निंग, पहले तो बताइए ट्रिगर्स और स्टॉक्स एंड न्यूज की लिस्ट क्या कहती है।
जी बिल्कुल, गुड मॉर्निंग। सबसे पहले अगर आप ट्रिगर्स की बात करें तो बजाज ऑटो और चंबल फर्टिलाइजर दोनों पे आपको ध्यान रखना है, क्योंकि यहाँ पर बोर्ड बैठक में बायबैक पर विचार किया जाएगा।
Idea force technology, Cyient DLM, यहाँ पर प्री आईपीओ इन्वेस्टर का लॉक इन वो ओपन होगा। सुप्रीम कोर्ट में आज ऑनलाइन गेमिंग फेडरेशन की अपील पर, जहाँ पर 28 परसेंट जी के मैटर पर सुनवाई होनी है, वहाँ पर उसी के साथ साथ अगर आप देखें आरबीआई 10 10 साल के लिए जो बेंचमार्क बॉन्ड का है उसके लिए वो भी वहाँ पर अनाउंसमेंट आ सकता है। फेडरल बैंक खबरों में यहाँ पर आरबीआई ने एमडी और सीए के पद पर नियुक्ति के लिए दोबारा प्रस्ताव मांगे हैं। प्रस्ताव में कम से कम दो नए नामों को देने के लिए उनको कहा गया है। सिप्ला कंपनी की यूके सब्सिडरी सिप्ला यू ने कैम्बेल बायोफार्मा एमएनआई वेंचर्स के साथ अमेरिका में जेवी बनाने के लिए करार किया है और कंपनी लगभग अगर आप बात करें 3.4 करोड़ से अगर आप शेयर 352 शेयर्स को लगभग 3.4 करोड़ के शुरुआती निवेश के दौर पर सब्सक्रिप्शन करेगी। श्याम मेटालिक्स यहाँ पर 5 जनवरी को क्यूआई क्यूआईपी इशू क्लोज हुआ, जिसमें 576 का इशू प्राइस पर लगभग 2.4 करोड़ शेयर इक्विटी शेयर्स को अलॉट को मंजूरी मिलती हुई दिखी है। उसी के साथ साथ एयरलाइंस स्टॉक्स यहाँ पर आपको ध्यान रखना है, क्योंकि अलास्का एयरलाइंस में उड़ान के समय खिड़की टूटने की घटना के बाद डीजीसीए ने एयरलाइंस को एडवाइजरी सभी एयरलाइंस को अपने जो जो उनके पास सारे एयरलाइंस हैं उसमें अगर आप बात करें जो बोइंग 737 जो भी हैं उसमें इंस्पेक्शन की सलाह दी है। जुपिटर वैगन्स यहाँ पर कंपनी को 100 करोड़ का ऑर्डर मिला है। एनबीसीसी यहाँ पर भी कंपनी को लगभग 25 करोड़ के आसपास का ऑर्डर मिला है। प्रमोटर और फंड एक्शन में इंडियन एनर्जी एक्सचेंज गैर प्रमोटर मीरा एसेट म्यूचुअल फंड ने लगभग 12 लाख के आसपास शेयर्स बेचे हैं। उनकी हिस्सेदारी 5.27 परसेंट से घटकर 5.13 परसेंट हो गई है। ग्लोबल स्प्रिट यहाँ पर भी मोतीलाल ओसवाल म्यूचुअल फंड ने लगभग अगर आप देखें नब्बे हज़ार के आसपास शेयर्स बेचते हुए दिखे हैं। उनकी हिस्सेदारी 3.36 परसेंट से घटकर 3.1 परसेंट के आसपास हो गई है। और अंत में आईएफबी इंडस्ट्रीज यहाँ पर प्लूटस वेल्थ मैनेजमेंट ने लगभग 10 लाख के आसपास शेयर्स बेचे हैं। उनकी हिस्सेदारी 6.2 परसेंट से गिरकर 3.7 परसेंट पर हो गई है। और ये अगर आप बात करें 19 जून 2023 से 2 जनवरी 2024 तक के ओपन मार्केट में बेची गई है हिस्सेदारी।
हम्म, चलिए, तो ये तो महत्वपूर्ण ट्रिगर्स और खबरें हैं जिनके दम पर ये स्टॉक्स चलने वाले हैं। लेकिन अरमान, बिजनेस अपडेट्स क्या कहते हैं, कौन कौन सी कंपनीज के अपडेट्स आए हैं, कैसे हैं?
जी बिल्कुल, कई सारे बिजनेस अपडेट आते हुए दिखे हैं, जिसमें सबसे पहले टाइटन की बात करें तो क्यू थ्री में रेवेन्यू ग्रोथ 22 परसेंट रही है वाई वाई। ज्वेलरी सेगमेंट की बात करें तेईस परसेंट वहाँ पर सेल्स ग्रोथ आती हुई दिखी है। वॉच वॉच सेगमेंट में इक्कीस परसेंट की सेल्स ग्रोथ आती हुई दिखी है। मैरिको यहाँ पर अपडेट है जिसमें domestic volume growth low single digit रहा है और कोर पोर्टफोलियो में हल्का सुधार देखा रहा है। और इसमें अगर पैराशूट पैराशूट कोकोनट ऑयल की बात करें वहाँ पर लो सिंगल डिजिट का वॉल्यूम ग्रोथ दिखा है। Godrej consumer products Q three में यहाँ पर ऑपरेटिंग एनवायरनमेंट पिछली तिमाही के समान ही रहा है। ऑर्गेनिक बिजनेस में मिड सिंगल डिजिट का वॉल्यूम ग्रोथ दिखा। उसी के साथ साथ होम केयर और पर्सनल केयर दोनों में आपको अच्छी ग्रोथ आती हुई दिखी है।
टाटा स्टील यहाँ पर Q three F I twenty four का जो प्रोडक्शन और डिलीवरी वॉल्यूम का प्रोविजनल डेटा आता हुआ दिखा है, जिसमें आप टाटा स्टील इंडिया का प्रोडक्शन की बात करें प्रोविजनल लगभग 6.4 परसेंट बढ़कर आता हुआ दिखा है। टाटा स्टील नेदरलैंड्स की बात करें, वहाँ पर लगभग 23 परसेंट के आसपास की गिरावट है। Union Bank of India Q3 में कुल डिपॉजिट 10 परसेंट बढ़कर आया है, कुल एडवांसेज में साढ़े ग्यारह परसेंट की बढ़ोतरी है। बैंक ऑफ इंडिया यहाँ पर Q3 में ग्लोबल डिपॉजिट की बात करें तो 8 परसेंट बढ़कर आता हुआ दिखा है। ग्लोबल बिजनेस की बात करें वो भी लगभग 10.7 परसेंट बढ़कर आता हुआ दिखा है। नायका का Q3 अपडेट भी है, वहां पर सभी वर्टिकल्स में मजबूत ग्रोथ रही है। बीपीसी कारोबार के एनएसवी ग्रोथ 20 परसेंट और जीएमवी ग्रोथ मिड ट्वेंटीज, जो कि अगर आप बात करें अराउंड 25 परसेंट के आसपास रहने की उम्मीद यहाँ पर आती हुई दिखी है। जनरल इंश्योरेंस प्रीमियम का दिसंबर का डेटा भी आता हुआ दिखा है। आईसीआईसीआई लोम्बार्ड में वाई ओ वाई उन्नीस लगभग 20 परसेंट के आसपास की बढ़ोतरी है। न्यू इंडिया इंश्योरेंस में साढ़े चौदह percent, S B I general insurance की बात करें लगभग 50 परसेंट और स्टार हेल्थ में लगभग 15 परसेंट के आसपास की बढ़त आती हुई दिखी है ओवरऑल अगर आप बात करें तो।
ओके, चलिए <clears throat> तो ये कुछ महत्वपूर्ण खबरें हैं जिन पर आपको नजर रखनी है। बिजनेस अपडेट्स भी सारे अरमान ने आपको बताए हैं, तो उनका भी इम्पैक्ट आज के ट्रेडिंग सेशन में जरूर दिखेगा। धन्यवाद अरमान पूरी डिटेल के लिए। आइए अब एक्सपर्ट्स की राय भी जान लेते हैं। इक्विटी मार्केट पर राय देने के लिए सेंट्रल ब्रोकिंग के नीलेश जैन हमारे साथ शो में शामिल हो चुके हैं। नीलेश जी गुड मॉर्निंग, बहुत स्वागत है। जरा बताइए कौन से सेक्टर और कौन से स्टॉक्स पर आज आपकी नजर रहने वाली है?
गुड मॉर्निंग नेहा जी। आ, बिल्कुल देखिए, सारे ही ओएमसी स्टॉक्स में लगातार हमें स्ट्रेंथ देखने को मिल रही है। एचपीसीएल, बीपीसीएल, आईओसी तीनों ही स्टॉक चार्ट पे काफी अच्छे नजर आ रहे हैं। इन तीनों ही स्टॉक्स में से एचपीसीएल एक प्रीफर्ड बेट होगी, जहां पे हमें फ्राइडे के सेशन में काफी अच्छे लॉन्ग बिल्डअप देखने को मिले थे, इसीलिए एचपीसीएल में खरीदारी करने की सलाह होगी। स्पॉट में 420 के आसपास की क्लोजिंग देखने को मिली थी, 411 का स्टॉप लॉस रखना होगा। 435 से लेके 440 तक की अपसाइड हमें एचपीसीएल में देखने को मिल सकती है। और जिस हिसाब से ऑयल में लगातार हमें डिप देखने को मिल रहा है, तो इसका डायरेक्ट बेनिफिट ओएमसी स्टॉक्स में देखने को मिल सकता है। आ, उसके अलावा जो दूसरा स्टॉक हमें पसंद आ रहा है वो है आईआरसीटीसी। यहाँ पर भी लगातार एक high top and high bottom formation बन रहा है। एक फ्रेश ऑल टाइम हाई हमें फिफ्टी टू वीक हाई में फ्राइडे के सेशन में देखने को मिला था। ब्रेकआउट भी आया है यहाँ पे, 890 का स्टॉप लॉस होगा। नौ सौ बीस से लेके नौ सौ पैंतीस रुपए तक की अपसाइड आईआरसीटीसी में देखने को मिल सकती है।
Thank you so much Nilesh ji बताने के लिए कहां कहां रखनी है नजर। ओएमसीज पर खास फोकस रहेगा तो एचपीसीएल पर ध्यान रखिए 440 के टारगेट के लिए, और आईआरसीटीसी भी रेडार पर है, 935 तक ऊपर ये स्टॉक जा सकता है। आपको स्टॉप लॉस रखना है 890 का। Thank you so much. आइए कमोडिटी बाजार की रणनीति समझते ट्रेडबुल सिक्योरिटीज के भाविक पटेल हमारे साथ जुड़ चुके हैं। भाविक जी, कच्चे तेल में क्या करना है? 79 के नीचे फिर से है, क्या करें?
गुड मॉर्निंग नेहा जी। देखिए कच्चे तेल में अभी भी रेड सी का जो टेंशन है तो मुझे लग रहा है कि ऊपर ही जाएगा, तो कच्चे तेल में बाय कर सकते हैं अराउंड 6080, टारगेट रहेगा 6170 का और स्टॉप लॉस 6020 का।
ओके, uh, ये जरा बताइए कि सोने चांदी में क्या करना है? बिल्कुल छोटे दायरे का ट्रेड है और एक वीक बायस दिखाई दे रहा है।
देखिए फ्राइडे को हमने देखा था कि यूएस का जो डेटा आया था वो थोड़ा नेगेटिव था बिलियंस के लिए, बट उसके बाद अच्छी रिकवरी देखने को मिली थी, तो सोने में आज अच्छा दिख रहा है, तो 62,500 पे सोना बाय कर सकते हैं 62,850 के टारगेट के लिए और स्टॉप लॉस रख सकते हैं 6300 का।
63, ओके, एक बार एक बार रिपीट करेंगे target stop loss?
Yes, target रहेगा 62,850 का और स्टॉप लॉस रहेगा 62,300 का।
62 3, ओके। और क्विकली जरा नेचुरल गैस में भी रणनीति बता दीजिए।
नेचुरल गैस भी बाय कर सकते हैं 232 पे 238 के टारगेट के लिए और स्टॉप लॉस रहेगा 228 का।
Okay, thank you so much Bhavik ji हमारे साथ जुड़ने के लिए, बताने के लिए कहाँ कहाँ है कमोडिटी बाजार में कमाई के मौके। चलिए अब बढ़ते हैं आगे एफआईआर यानी एफआई इन्वेस्टमेंट रिपोर्ट्स की तरफ। फॉरेन ब्रोकरेजेस का क्या कहना है, किन स्टॉक्स पे है नजर? अरमान के पास है detail. Armaan, over to you.
बिल्कुल कई सारी रिपोर्ट्स आती हुई दिखी है, जिसमें सबसे पहले टाइटन की बात करें, यहाँ पर सीएलएसए की है, वो मेंटेन रख रहे हैं बाई को, टारगेट बढ़ा रहे हैं 4029 से बढ़ाकर 4494 का टारगेट कर रहे हैं, जो कि मौजूदा भाव से काफी ऊपर ही है। जेपी मॉर्गन यहाँ पर मेंटेन रख रहे हैं ओवरवेट को, टारगेट बढ़ा रहे हैं 3450 से बढ़ाकर 3950 का टारगेट कर रहे हैं। और मॉर्गन स्टैनली की बात करें, वो मेंटेन रख रहे हैं इक्वल वेट को, टारगेट रख रहे हैं 3190 का, जो कि मौजूदा भाव से कमी है। मैरिको पर भी तीन रिपोर्ट्स आती हुई दिखी है, जिसमें सीएलएसए डाउनग्रेड कर रहे हैं सेल पर अंडर परफॉर्म से, टारगेट भी घटा रहे हैं 551 से घटाकर 524 का टारगेट कर रहे हैं। जेपी मॉर्गन वो भी डाउनग्रेड कर रहे हैं ओवरवेट से न्यूट्रल पर, टारगेट वो भी घट, घटा रहे हैं 585 से घटाकर 550 का टारगेट कर रहे हैं। मॉर्गन स्टैनली मेंटेन रख रहे हैं इक्वल वेट को, टारगेट रख रहे हैं 553 का। सीएलएसए की सुला वाइन यार्ड पर रिपोर्ट है, बढ़िया रिपोर्ट आती हुई दिखी, अपग्रेड कर रहे हैं आउट परफॉर्म से बाय पर और टारगेट बड़ा बढ़ा रहे हैं 577 से बढ़ाकर 863 का टारगेट कर रहे हैं, जो कि मौजूदा भाव अगर आप देखें तो 550 के आसपास का है। बीपीसीएल पर दो रिपोर्ट्स हैं, जेपी मॉर्गन अपग्रेड कर रहे हैं न्यूट्रल से ओवरवेट पर, टारगेट भी बढ़ा रहे हैं 400 से बढ़ाकर 615 का टारगेट कर रहे हैं, मौजूदा भाव 453 का है। मॉर्गन स्टैनली की बात करें, वो मेंटेन रख रहे हैं ओवरवेट को, टारगेट वो भी बड़ा बढ़ा रहे हैं 485 से बढ़ाकर 644 का टारगेट कर रहे हैं।
एचपीसीएल यहाँ पर भी दो रिपोर्ट्स आती हुई दिखी है। जेपी मॉर्गन की बात करें, डाउनग्रेड कर रहे हैं ओवरवेट से न्यूट्रल पर, पर टारगेट बढ़ा रहे हैं 330 से बढ़ाकर 375 का टारगेट कर रहे हैं, जो कि मौजूदा भाव 420 से कमी है। मॉर्गन स्टैनली मेंटेन रख रहे हैं ओवरवेट को, टारगेट बढ़ा रहे हैं 364 से बढ़ाकर 555 का टारगेट कर रहे हैं। और अंत में आईओसीएल, यहाँ पर भी दो रिपोर्ट्स है। जेपी मॉर्गन मेंटेन रख रहे हैं ओवरवेट को, टारगेट बढ़ा रहे हैं 110 से बढ़ाकर 155 का टारगेट कर रहे हैं। और मॉर्गन स्टैनली मेंटेन रख रहे हैं ओवरवेट को, वो भी टारगेट बढ़ा रहे हैं 111 से बढ़ाकर वो 91 का टारगेट कर।
ओके, ढेरों स्टॉक्स हैं और इन ढेरों स्टॉक्स पर काफी सारी रिपोर्ट्स निकल कर आ रही हैं फॉरेन ब्रोकरेजेस की तरफ से। धन्यवाद अरमान पूरी डिटेल के लिए। इसी के साथ Power Breakfast को हम यहीं रैप अप करते हैं, लेकिन बने रहिएगा Zee Business के साथ।